नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आगामी 5 दिसंबर को bihar के kurhani vidhan sabha सीट पर उपचुनाव होना है, जिसको लेकर तमाम दलों ने अपने प्रत्याशी की घोषणा कर दी है। यहां जो सबसे खास लड़ाई है वो बीजेपी बनाम महागठबंधन की है, जहां सबसे पहले महागठबंधन ने अपने उम्मीदवार का ऐलान करते हुए जदयू को इस उपचुनावी मैदान में उतारा है। मनोज कुशवाहा को टिकट दिया गया है, जो कि 3 बार एमएलए और bihar सरकार में पूर्व मंत्री रह चुके हैं। तो वहीं बीजेपी की तरफ से वैश्य जाति से आने वाले केदार प्रसाद गुप्ता को टिकट दिया गया है। लेकिन यहाँ जो खास बात यह है वो ये है कि आरजेडी की ये सीटिंग सीट थी, पर इसके बावजूद आरजेडी ने जदयू को ये मौका दिया, जिसके बाद bihar का जो सियासी पारा है वो गरमाया हुआ नजर आ रहा है। आरजेडी से पूर्व विधायक अनिल सहनी, जो कि यहाँ के विधायक रह चुके हैं, उनकी विधायकी छिन जाने के बाद यहाँ उपचुनाव हो रहा है। उन्होंने मुख्यमंत्री nitish kumar पर यह आरोप लगाया कि जबरदस्ती मुख्यमंत्री nitish kumar ने लालू यादव से टिकट लिया गया है, अनिल सहनी का टिकट काट दिया गया है, सहनी समाज को टिकट नहीं दिया गया है और इसी वजह से आरजेडी के बड़े नेता और सहनी समाज से आने वाले बड़े नेता शेखर सहनी ने भी आरजेडी से इस्तीफा दे दिया। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी भी इस पूरे मामले को लेकर महागठबंधन पर हमलावर है और अब बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने यह कहा है कि मुख्यमंत्री nitish kumar ने बड़े ही चालाकी से Tejashwi Yadav से हक मार लिया और इतना ही नहीं, अपने खेमे में ये पूरा उपचुनाव लेकर जदयू के प्रत्याशी को मैदान में उतरवा दिया। और इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री nitish kumar ने अति पिछड़ों का जो हक है वो छीन लिया और इसके बदले कुशवाहा जाति से आने वाले मनोज कुशवाहा को मैदान में उतार दिया। दरअसल आरजेडी को Tejashwi Yadav A to Z party बनाने की होड़ में लगे हुए हैं, जहां Tejashwi Yadav का ये कहना है कि आरजेडी अति पिछड़ों के लिए मुख्य रूप से काम कर रही है ताकि अति पिछड़ों का हक ना मारा जा सके, उन्हें उनका अधिकार मिल सके। आरजेडी ए टू जेड की पार्टी है जहां सभी स्तर को सामान्य जो है वो वैल्यू मिलती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ ऐसा माना जा रहा है कि kurhani vidhan sabha सीट पर होने जा रहे उपचुनाव में मुख्यमंत्री nitish kumar ने बड़ा खेल करते हुए अति पिछड़ों का हक मारा है। आरजेडी से बड़ी ही चालाकी से ये सीट अपने पास रख ली है। दरअसल kurhani vidhan sabha क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी के रूप में केदार प्रसाद गुप्ता ने मंगलवार को निर्वाची अधिकारी डीसीएलआर पश्चिमी खगेश चंद्र झा के समक्ष 2 सीट, वहीं महागठबंधन की तरफ से मनोज कुशवाहा ने 14 नवंबर को ही नामांकन किया था।
अब ऐसे में आरजेडी के कुढ़नी से पूर्व विधायक अनिल सैनी परेशान हैं। उन्होंने हमारे चैनल से बातचीत के दौरान भी ये कहा था कि मुख्यमंत्री nitish kumar ने जबरदस्ती टिकट लालू यादव से ले लिया है, उनका टिकट काटा गया है। अनिल सैनी ने आगे यह भी कहा कि bihar के महान मुख्यमंत्री को जदयू को, को कोई अति पिछड़ी जाति का उम्मीदवार कुढ़नी से नहीं मिला, जबकि ये सीट अति पिछड़ी जाति से खाली हुई थी। बता दें कि कुढ़नी से विधायक रहे अनिल सैनी पर एलटीसी घोटाले के मामले में सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने तीन साल की सजा सुनाई थी। विधायक के खिलाफ तेईस दशमलव सात एक लाख की धोखाधड़ी का मामला चला। इक्कीस अक्टूबर 2013 को सीबीआई ने मामला दर्ज किया था। उन पर दो लाख रुपए का अर्थ दंड भी लगाया गया। इस मामले में सीबीआई ने सरकार को धोखा देने और जाली हवाई टिकट और बोर्डिंग पास के आधार पर राज्यसभा सचिवालय से प्रतिपूर्ति का दावा करने के आरोप में अनिल सहनी और अन्य आरोपितों के खिलाफ 2023 में मामला दर्ज किया गया था और अब वो सजाए याफ्ता है जिनसे उनकी विधायकी छिन जा चुकी है और अब उनकी सीट पर उपचुनाव होना है। अनिल सहनी से लेकर बीजेपी तक मुख्यमंत्री nitish kumar के बारे में ये कह रही है कि बड़े ही चालाकी से उन्होंने कुढ़नी विधानसभा सीट पर बड़ा खेल किया है, अति पिछड़ों का हक मारा है, जबकि ये सीट अति पिछड़ी जाति से खाली हुई थी, पर जदयू ने कुशवाहा जाति से आने वाले मनोज कुशवाहा को मैदान में उतार दिया है। अनिल सहनी जहां एक तरफ बेहद गुस्साए नजर आए तो वहीं बीजेपी ने दूसरी तरफ चुस्की लेनी शुरू कर दी है। मुख्यमंत्री nitish kumar को लेकर संजय जायसवाल ने कहा है कि बड़ा खेल किया है nitish kumar ने और अब देखना यह है कि कुढ़नी विधानसभा सीट पर होने जा रहे उपचुनाव में क्या कुछ होता है, कुढ़नी की जनता का रुख किस तरफ होता है। हालांकि महागठबंधन ने जदयू पर भरोसा जताते हुए अपनी सीट का त्याग किया है। ऐसा भी माना जा रहा है कि खुद nitish kumar ने आग्रह किया था लालू यादव से कि ये सीट उन्हें देनी चाहिए, जिसके बाद लालू यादव उनकी बात को मान गए थे और एक लंबी अवधि के बाद जदयू उपचुनावी मैदान में है। तो ये जो आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला है वो आरजेडी और बीजेपी की तरफ से मुख्यमंत्री nitish kumar के ऊपर शुरू हो चुका है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।